Hi everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? मैं हूं बीना और आज हमारे मेनू में है स्वादिष्ट टमाटर की चटनी बनने वाली है। तो ये बहुत टेस्टी होती है और गांव की तरह मैं बनाऊंगी, जैसे उपले में भून करके बनाते हैं। तो देखिए मैंने उपले को जला लिया है, तो इसकी ये राख है, तो इसमें आग है भी, तो इसी से मैं टमाटर डाल करके और ढक दूंगी ऊपर से उपले को, जिससे ये अच्छे से भुन जाएगा और बहुत जल्दी ये भुन जाता है। तो इसे ढक देंगे थोड़ी देर के लिए, पाँच मिनट के लिए, दस मिनट के लिए इस तरह से ढके रहेंगे। तो धीरे धीरे करके वो अच्छे से गल जाएगा। तो फ्रेंड्स ये बहुत टेस्टी होता है, तो ज़रूर ट्राई करें इस तरह से। तो देखिए एक तरफ हो गया है, इसे पलट दे रही हूँ।
गांव में जैसे लिट्टी बनता है
बनता है ना, उस तरह से इसे बना रही हूँ। तो ये बहुत टेस्टी होता है ये। इसी तरह से बैगन भी भून करके बना सकते हैं, तो वो बिल्कुल अलग होता है और बहुत टेस्ट में तो बहुत ही अलग टेस्ट होता है इसका। तो देखिए इस तरह से भून लिए हैं, फिर से देख ले रहे हैं इसे। तो देखिए कितना अच्छा गल गया है ये एकदम से। तो देखिए
ऑलमोस्ट भुन गया है, थोड़ा सा कम लग रहा है तो फिर से ढक दे रही हूँ।
देखिए तो देखिए एकदम से तैयार हो गया है टमाटर। तो चलिए इसे धुल लेते हैं। इसमें जो राख लगी हुई है ना, इसे अच्छे से धुल करके साफ कर लेंगे। तो देखिए ऊपर से छिलका भी निकल गया है। तो चलिए चटनी बना लेती हूँ। तो मैं ये सिलबट्टे पर बनाऊंगी। नमक और हरी मिर्च और लहसुन डाल रही हूँ। तो इसे पहले इस तरह से पीस लेंगे सिलबट्टे से। तो आप मिक्सी में भी बना सकते हैं, अच्छा लगता है, पर सिलबट्टे की चटनी अलग होती है, बहुत टेस्टी होता है। हरी धनिया मैंने कट करके लिया है, इसे मैं डाल दे रही हूँ और इसे पीस ले रही हूँ। देखिए इस तरह से पीस लेंगे। और फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। तो अभी मैं गांव में हूँ तो इसलिए गांव की वीडियो ही अपलोड कर रही हूँ फ्रेंड्स। तो बहुत टेस्टी होता है, ज़रूर ट्राई करें। और अगर सिलबट्टा आपके पास नहीं है तो मिक्सी में भी इसे पीस सकते हैं, तो बहुत टेस्टी होता है ये।
इसे नाश्ते में, दोपहर में या रात में कभी भी खाने के साथ इसे खा सकते हो। चटनी इतनी टेस्टी होती है।
वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और ज़रूर ट्राई करें, अपना अनुभव Beena's Menu में शेयर करें। तो देखिए टमाटर कितनी अच्छे से गल गई है ये। तो देखिए कितना अच्छा एकदम से मिक्स हो जा रहा है ये। ये बहुत टेस्टी होता है, तो फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई करें।
और चटनी बनाने में बहुत कम समय लगता है। तो देखिए तैयार है चटनी। और ठंडियों के मौसम में तो ये बहुत ही अच्छा लगता है ये चटनी, तो इसे ज़रूर ट्राई करें। तो देखिए टमाटर की चटनी तैयार है। तो इसे बाउल में निकाल ले रही हूँ। तो देखिए टमाटर की चटनी तैयार है। थोड़ा सा इसमें सरसों का तेल डालूंगी, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। तो फ्रेंड्स फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ नई रेसिपी।